जी के मुखारविंद से। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। हरे कृष्णा, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। और हमने सीता माता को खोज लिया है। प्रभु रामचंद्र ने रावण के ऊपर आक्रमण करके रावण का वध कर दिया है और वो जो लंका का युद्ध है वो जीत लिया है। परंतु अभी क्या होने वाला है? देखिए, रामायण बहुत ही मार्मिक है। इतना सुंदर तरीके से अभी वर्णन आता है किस प्रकार से जब प्रभु रामचंद्र ने रावण का वध करा और आगे गए तो देखा कि विभीषण विलाप कर रहे हैं। आखिरकार थे तो रावण के भाई, वो विलाप कर रहे हैं कि किस प्रकार से मैंने अपने भाई को बहुत समझाया परंतु वो माना नहीं और अभी मृत्यु को प्राप्त हो चुका है। मंदोदरी भी विलाप कर रही है। सो ये देख के प्रभु रामचंद्र ने विभीषण को बोला कि आपको विलाप करने की जरूरत नहीं है, आपने तो एकदम धर्म का सहारा लिया, आपने बहुत कोशिश करी रावण को सही रास्ते पर आने के लिए, परंतु वो नहीं आया। प्रभु रामचंद्र ने लक्ष्मण को कहा, लक्ष्मण राज्य अभिषेक की तैयारी की जाए और हम विभीषण को लंका का राजा बनाएंगे। और ऐसा बोल के लक्ष्मण को भेजा। वहीं पर हनुमान जी तुरंत गए सीता माता के पास ये खुश खबर देने के लिए कि प्रभु रामचंद्र की विजय हो चुकी है। और सीता माता ने कहा, बहुत प्रसन्न हो गई। वहीं पर हनुमान जी ने देखा कि बाकी कुछ राक्षसियां भी थी। हनुमान जी ने उनकी तरफ क्रोध से देखा और बोला, सीता माता अगर आप बोलो तो अभी इन सारी राक्षसियों का वध कर देता हूं, क्योंकि इन्होंने आपको बहुत परेशान किया होगा। सीता माता ने कहा, इनकी गलती नहीं है, रावण ने कहा था इनको, इनका वध करने से क्या होगा। और सीता माता ने कहा, तुम चलो मैं आती हूँ। उतनी ही देर में विभीषण स्वयं वहां पे गए, सीता माता को बुलाया कि आइए प्रभु रामचंद्र जी आपका वहां पे बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। और सीता माता को बहुत ही अच्छे तरीके से सुंदर आभूषणों से सुसज्जित करके बाकी राक्षसों की मदद से विभीषण जी ने सीता माता को पालकी में भेजा। तब सीता माता पालकी में आ रही थी। सब लोग सोच रहे थे कि अभी प्रभु रामचंद्र बहुत प्रसन्न हो जाएंगे। प्रभु रामचंद्र के चेहरे पे कुछ भी खुशी नहीं थी।
सबने सोचा क्या हो गया। प्रभु ने संदेश भिजवाया कि सीता को बोला जाए कि इस पालकी में ना आए, अपने पैरों पे चल के आए। सब चौंक गए, हनुमान, सुग्रीव, लक्ष्मण क्या कह रहे हैं प्रभु रामचंद्र। रामचंद्र ने कहा सब देखना चाहते हैं कि क्या अभी भी सीता पतिव्रता है। और ये तब संदेश पहुंचा सीता माता के पास। सीता माता तुरंत नीचे आ गई और जमीन के ऊपर चल के प्रभु रामचंद्र के पास आने लगी। जैसे ही रामचंद्र के पास आई, प्रभु रामचंद्र ने बोला कि मैंने ये युद्ध किया था अपने कुल की शान बढ़ाने के लिए, जिससे कल को कोई ये ना बोले कि रामचंद्र की पत्नी को लेके गया रावण और राम ने कुछ किया नहीं, परंतु तुमको एक कामी पुरुष रावण ने स्पर्श कर लिया है और हो सकता है तुम्हारी पतिव्रता नष्ट हो गई है और तुम किसी और से विवाह कर सकती हो। ऐसे कह के प्रभु रामचंद्र ने जब सारे लोग वानर थे सब दिख रहे थे, अरे इसी के लिए तो युद्ध किया है। लक्ष्मण भी सोचा और अभी प्रभु रामचंद्र स्वीकार नहीं कर रहे हैं। सीता माता ने बोला कि अगर आप मेरे को मेरी पतिव्रता को स्वीकार नहीं कर रहे तो मेरे जीवित रहने का कोई कारण नहीं है। और उन्होंने कहा कि अगर यही था तो हनुमान को भेज देते, हनुमान ये संदेश देते थे, इतना सब कुछ लड़ाई करने की क्या जरूरत थी, और एक क्रोधी व्यक्ति के प्रति अति क्रोध दिखाने की क्या जरूरत थी, पूरे लंका के सारे राक्षसों का वध कर दिया आपने, खाली रावण को मार देते, परंतु आप एक साधारण व्यक्ति के जैसे क्रोधित हो गए। और सीता माता ने कहा कि मैं अपनी पतिव्रता का यहां पे प्रूफ देने वाली हूं। और उन्होंने कहा लक्ष्मण अग्नि जलाओ, और अगर मेरे अंदर कुछ भी दूषिता है, मेरे अंदर कभी भी कोई भी एक बुरा ख्याल भी आया हो किसी और व्यक्ति के प्रति, तो यह अग्नि मेरे को स्वीकार कर ले। और ऐसे कह के जब सीता माता ने कहा लक्ष्मण सोचने मैं कैसे अग्नि लगा सकता हूं, राम जी ने बोला इशारा किया लगाओ, और वहीं पर ही लक्ष्मण ने अग्नि लगाई और सीता माता अग्नि के अंदर प्रवेश करी। सब लोग शोक में वापस डूब गए। सीता माता प्रवेश कर गई, यहां तक कि ब्रह्मा जी ऊपर से आए। ब्रह्मा जी ने कहा प्रभु रामचंद्र आप कौन हो, आपको पता है क्या कर रहे हैं आप? प्रभु रामचंद्र आप बताइए कौन हूं मैं। ब्रह्मा जी ने उनको बताया, परंतु उन्होंने बोला नहीं, ऐसा नहीं चलेगा। और ब्रह्मा जी भी चले गए। और उतने ही देर में एक बहुत ही विचित्र घटना घटी। जो अग्नि देवता थे वो स्वयं सीता माता को बाहर लेके आए और प्रभु रामचंद्र जी को सौंपा और बोला कि सीता के अंदर एक रिंज मात्र भी दूषिता नहीं है, ये पूरी पतिव्रता है और इसके अंदर कोई भी गलत ख्याल नहीं आया किसी भी दूसरे पुरुष के प्रति।
और ये सुन के सब वानर लोग खुश हो गए, सब लोग वापस पुनः एकदम हर्षोल्लास से भर गए। और ऊपर से पार्वती जी नीचे आए, उन्होंने कहा कि तुम्हारे पिता दशरथ ऊपर से देख रहे हैं सब कुछ, और वो बोल रहे हैं कि मेरा जो शोक था, चौदह साल से मैं शोक में था कि अपने पुत्र राम और जो अपनी बहू सीता को भेजा, आज वो शोक दूर हो चुका है और कृपया करके वापस जाइए आप अयोध्या में। प्रभु रामचंद्र ने इंद्र को बोला कि ये जो सारे वानर जो मृत हो गए हैं, इनको अपनी शक्ति से पुनर्जीवित कर दो। इंद्र ने पुनर्जीवित कर दिया और वहां पे फिर विभीषण आए। विभीषण बोला, प्रभु रामचंद्र है ना, आप आप कृपया करके बताइए और कुछ सेवा मैं आपके लिए कर सकता हूँ। तो विभीषण को बोला, नहीं, तुम मेरे भ्राता श्री हो, भ्राता के समान हो और अब मैं यहाँ से चलूंगा। सुग्रीव ने बोला, प्रभु आपकी मेरे लिए कुछ आज्ञा, कुछ आखिरी आज्ञा बताइए, मैं क्या सेवा कर सकता हूँ। प्रभु रामचंद्र ने बोला कि तुम एक चीज कर सकते हो कि ये सारे वानरों को हमेशा खुश रखो और उनको और कोई भी चीज की आवश्यकता ना पड़े। और विभीषण को बोला कि सबको पर्याप्त मात्रा में खाने पीने की व्यवस्था कर देना। विभीषण ने बोला, बिल्कुल प्रभु, ये सब कुछ कर दूंगा। अच्छा, जब इतना सब कुछ चल रहा था, प्रभु रामचंद्र को जल्दी जाना था अयोध्या। क्यों? तो ऐसा वर्णन आता है कि तेरह साल वनवास के बाद सीता माता का अपहरण हुआ और ग्यारह महीने लग गए प्रभु रामचंद्र को यह पता करने में कि सीता माता का है। ग्यारहवें महीने के अंत में हनुमान जी जब सीता से मिले तो सीता ने कहा कि एक महीने के अंदर अगर प्रभु रामचंद्र नहीं आएंगे तो मैं अपना शरीर त्याग दूंगी। और एक महीने ही खत्म होने पे चौदह साल जो वनवास था वो भी समाप्त होने वाला था। और वहां पे अयोध्या में भरत महाराज ने प्रण लेकर रखा था, अगर चौदह साल समाप्त होते ही प्रभु रामचंद्र सीता के साथ नहीं आएंगे तो मैं भी अपना शरीर त्याग दूंगा। तो ऐसा बताते वो एक महीना बहुत ही ज्यादा डायनामिक तरीके से गुजरा है। आप सुनना चाहेंगे? ऐसा बताते हैं हनुमान जी को तब सीता ने ये कहा, उस समय हनुमान जी ने लंका जला के तब छलांग वापस लगाई, डेढ़ दिन निकल गए। इस तरफ आके हनुमान जी ने सुग्रीव को संदेश सुनाया, सुग्रीव और सारे वानर वापस गए किष्किंधा, उसमें डेढ़ दिन और निकल गए। प्रभु रामचंद्र को जब पता चला सीता को ढूंढ के निकाल लिया है, खोज लिया हनुमान जी ने, प्रभु रामचंद्र सारी वानर सेना को लेके समुद्र तक गए, उसमें बारह दिन निकल गए। और तीन दिन प्रभु रामचंद्र ने समुद्र देवता की प्रार्थना करी, उसमें और तीन दिन निकल गए। और फिर उसके बाद समुद्र देवता ने जब बोला कि आप इसके ऊपर सेतु बना सकते हैं, वो सेतु बनाने में पांच दिन निकल गए। सेतु बनाने के बाद तब उस तरफ पहुंचे और अभी हम जो सुने किस प्रकार से लंका का युद्ध हुआ, वो पूरा युद्ध सात दिन चला। और सब आप कैलकुलेट करेंगे, आखिरी दिन प्रभु रामचंद्र ने रावण का वध किया और सीता माता यहां पर है, उन्होंने अग्नि परीक्षा दी। तो सीता माता तो बच गई, परंतु प्रभु रामचंद्र विचार कर रहे थे भरत महाराज का।
और वहीं पर ही उन्होंने सोचा कि किससे, किस तरीके से हम इतना फास्ट रहेंगे, कौन सी एयरलाइंस है, है? तो उनको मिला पुष्पक एयरलाइन। आजकल के नहीं, आजकल तो गाड़ियों का या किसी का नाम होता है पुष्पक, लेकिन चलती वो बारह घंटे चौबीस घंटे, लेकिन वो पुष्पक विमान चाहिए था। तो वहां पे देखा कि किस प्रकार से जो रावण है उसने वो पुष्पक विमान लाके रखा था। तो प्रभु रामचंद्र ने विभीषण को बोला, अब तो आप राजा हैं, तो क्या ये पुष्पक विमान मैं प्राप्त कर सकता हूं जाने के लिए? विभीषण ने बोला, प्रभु आप ही का सब कुछ है। और तुरंत प्रभु रामचंद्र पुष्पक विमान में बैठे। जब वो बैठे तो हनुमान जी आ गए सारे वानरों के साथ और बोले, प्रभु हम आपसे दूर रह के विरह रह के क्या करेंगे, हम आपके बगैर नहीं रह सकते हैं, हमको अभी आपके साथ ही रहना है और कृपया करके हमको भी अयोध्या में लेके चलिए। तो प्रभु रामचंद्र ने बोला, ठीक है आ जाओ, सब लोग आ जाओ, पुष्पक विमान, पुष्पक विमान अनलिमिटेड सीट, नो वेटिंग लिस्ट, बिठा लिया सारे वानरों को। फिर उसके बाद विभीषण भी आए। विभीषण ने बोला, प्रभु रामचंद्र मैं भी देखना चाहता हूं जब आपका राज्याभिषेक होगा, किस प्रकार से आपको ताज पहनाया जाएगा, मैं भी वो देखना चाहता हूँ। तो प्रभु रामचंद्र ने बोला, आप भी आ जाइए। और सब बैठ गए पुष्पक विमान, और पुष्पक विमान से चलने लगे। और प्रभु रामचंद्र सीता माता को दिखाने लगे, देखो ये सेतु बनाया हमने, किस प्रकार से इस रास्ते से हम लोग गए, और दिखाया कहाँ पे जटायु की मृत्यु हुई और किष्किंधा क्षेत्र जहाँ पे सारे वानर हैं, वहां पे सीता माता ने बोला, प्रभु एक सेकंड रुकिए, एक स्टेशन पे हॉल्ट लीजिए। तो उन्होंने क्यों जल्दी जाना है? बोले, अरे वानरों को ले रहे हो, लेकिन इनकी जो पत्नी है उनको भी तो ले लो। अभी प्रभु रामचंद्र ने बोला, अरे मनुष्यों की पत्नियों को सच संवरने में इतना समय लगता है, वानरों की पत्नियों बहुत समय लग जाएगा। लेकिन सीता माता ने नहीं नहीं जल्दी आ जाएंगे। तो प्रभु रामचंद्र ने पुष्पक विमान रोका, सारे वानरों ने अपने अपनी पत्नियों को भी विमान में रख लिया और प्रभु रामचंद्र लगे है ना वापस अयोध्या की तरफ। वहां पे उन्होंने भारद्वाज मुनि को भी ये एक वचन दिया था कि मैं वापस आते हुए आपके आश्रम में रुकूंगा। और वहां पे प्रभु रामचंद्र वो भारद्वाज मुनि के आश्रम में रुके। अभी भारद्वाज मुनि के आश्रम में रुकने के बाद तब प्रभु रामचंद्र उनसे चर्चा करने लगे। तो भारद्वाज मुनि ने कहा कि अभी आपको तुरंत आज अयोध्या में प्रवेश नहीं करना चाहिए, आप थोड़ा समय रुक के अयोध्या में प्रवेश करिए। प्रभु रामचंद्र ने, परंतु मेरा भाई भरत वो अपना शरीर त्याग देगा, प्राण त्याग देगा। तो भारद्वाज मुनि ने कहा, आप किसी को भेज सकते हैं अपना दूध बना के। और रामचंद्र ने हनुमान को भेजा, हनुमान जाओ और भरत को बताओ कि मैं आ चुका हूं। और एक और चीज देखना, अगर वो ये खबर सुन के दुखी होते हैं, थोड़ा सा भी दुख उनके चेहरे पे देखे तो मेरे को बताना, मैं अभी यहां से वापस चल जाऊंगा और भरत को ही राजा बनाए रहने दूंगा। और हनुमान जी ने यही माना और हनुमान जी गए। वहां पे देखते क्या है कि भरत पहले से ही अग्नि जला के तैयार खड़े हैं कि कैसे ये आखिरी दिन समाप्त होगा और मैं अग्नि में प्रवेश करूंगा। हनुमान जी ने तुरंत संदेश दिया कि राम आ चुके हैं और अयोध्या के बाहर नंदीग्राम में विश्राम कर रहे हैं।
भरत बहुत प्रसन्न हो गए, है ना। भरत ने इतने प्रसन्न हो गए, उन्होंने सोचा कि हम प्रभु रामचंद्र के स्वागत में पूरी अयोध्या नगरी को वापस सुसज्जित कर देंगे। उन्होंने शत्रुघ्न को बुलाया, शत्रुघ्न को बोला सारे अयोध्या को सजा दिया जाए वापस, है। और फिर सब लोगों के साथ उन्होंने जाने का निर्णय लिया प्रभु रामचंद्र के पास नंदीग्राम में। और दूसरी तरफ प्रभु रामचंद्र ने भरद्वाज मुनि को भी ये एक आदेश दिया कि आप अपनी शक्ति से जो ये जो सारे पेड़ हैं अयोध्या के जो सूख गए हैं मेरे विरह में, कृपया करके उनको वापस हरा भरा कर दीजिए, सबके अंदर फल वगैरह आ जाने चाहिए। और भारद्वाज मुनि ने वापस वो फल वगैरह आ गए। और फिर जो अयोध्या से बाहर निकले हम वहां पे भरत, शत्रुघ्न, सुमित्रा, कौशल्या, केकई, ये सब लोग बाहर गए और प्रभु रामचंद्र से मिलने लगे। और ऐसा बताते हैं कि कैसे तब सब लोग वहां पे मिल रहे थे प्रभु रामचंद्र से। तो प्रभु रामचंद्र ने सबसे मिले और मिलने के बाद भरत प्रभु रामचंद्र के पास आए और भरत ने बताया कि किस प्रकार से ये आपका पूरा राज्य है, आप इस कृपया करके इसको पुनः ग्रहण करिए। और उन्होंने कहा कि ये जो राज्य है ये पिछले चौदह साल में इसकी जो संपत्ति है वो दस गुना बढ़ गई है, परंतु अब आप आइए और आप इसको स्वीकार करिए। और ऐसा सुन के प्रभु रामचंद्र इतने प्रसन्न हो गए, उनके आंखों से आंसू आ गए खुशी के, और उन्होंने तुरंत भरत को आलिंगन कर लिया। ये देख के सारे वानर उनके आंखों में भी आंसू आ गए कि क्या रिश्ता है दोनों के बीच में, कितना अटूट रिश्ता है। और उन्होंने कहा प्रभु रामचंद्र को भरत ने कि आइए कृपया करके अयोध्या में आइए। और वहां पे जो नाई था उससे प्रभु रामचंद्र के जो बाल थे, जो जटा जैसे बन गए थे, वो सब हटाया गया और उनको वापस राजसी जो वेशभूषा है वो पहनाया गया। और धीरे धीरे जब प्रभु रामचंद्र का रथ आ ही रहा था अयोध्या में, तो ऐसा बताया जाता है कि प्रभु रामचंद्र को दो लोग चामर कर रहे थे, एक लक्ष्मण, एक विभीषण। और ऊपर शत्रुघ्न जो थे प्रभु रामचंद्र के ऊपर सफेद रंग की जो छतरी वो धारण किए हुए थे और हनुमान जी नीचे बैठे थे। और उसके पीछे नौ लाख हाथियों के ऊपर सारे वानर बैठ के आ रहे थे, प्रवेश कर रहे थे अयोध्या के अंदर। और इस प्रकार से प्रभु रामचंद्र आए और राज्य अभिषेक की तैयारी की गई। भरत ने सुग्रीव को बोला राज्य अभिषेक के लिए हमको जल चाहिए, चार समुद्रों का जल चाहिए। तुरंत सुग्रीव ने भेजा हनुमान, जामवन, ऋषभ, गव्य को भेजा, चार समुद्रों का जल लेके आओ, और पांच सौ से ज्यादा वानरों को भेजा अलग अलग नदियों का जल लाने के लिए, और इससे अभिषेक होगा प्रभु रामचंद्र जी का। और फिर प्रभु रामचंद्र जी का राज्य अभिषेक किया गया। सीता माता को भी पुनः, है ना, जो एक रानी है उसके जैसे आभूषण पहनाए गए और सब बहुत प्रसन्नचित हो गए। प्रभु रामचंद्र ने विभीषण को बोला, विभीषण तुम मेरे पांचवें भाई हो और मैं तुम्हारा ऋण कभी नहीं चुका पाऊंगा। ऐसे करके विभीषण चले गए। जनक महाराज को प्रभु रामचंद्र ने उनसे आशीर्वाद लिया और जनक महाराज भी वहां से चले गए। हनुमान जी आए प्रभु रामचंद्र के पास, है ना, परंतु हनुमान जी उनको छोड़ के जाना नहीं चाहते थे। और हनुमान जी को तब देखा प्रभु रामचंद्र ने, उन्होंने कहा आप भी कुछ मांगिए, कुछ आशीर्वाद। हनुमान जी ने कहा एक ही आशीर्वाद दीजिए प्रभु कि जब तक मैं आपकी लीला का श्रवण करते रहूं तब तक मेरे अंदर प्राण रहे, जब मैं आपकी लीला का श्रवण छोड़ दूं मैं अपने प्राण भी छोड़ दूं। प्रभु रामचंद्र इतने खुश हो गए कि कितना प्रेम करते हैं हनुमान जी मेरे को, और बोला मैं कैसे तुमको जाने दे सकता हूँ। और प्रभु रामचंद्र सारे वानरों का ऋण चुकाना चाहते हैं, वो कैसे ऋण चुकाएंगे। तो वहां पे हमारे आचार्य ने बता दिया कैसे प्रभु रामचंद्र ने कहा कि अगले जन्म में जब मैं आऊंगा कृष्ण के रूप में, तब तुम सब वानर बन के यानी बंदर बन के आएंगे वृंदावन में और मैं सबको माखन खिलाऊंगा। और अब सुनते कैसे अनेकों अनेकों प्रकार से कृष्ण भगवान ने सारे जो बंदर थे वृंदावन के उनको माखन खिलाया। और ये सब कुछ अयोध्या में चल रहा था। अयोध्या में ऐसा बताते हैं कि भागवतम में श्लोक आता है कि कोई व्यक्ति अगर मृत्यु को प्राप्त नहीं होना चाहता था तो इच्छा के विपरीत मृत्यु भी नहीं आती थी। इतना समृद्धिशाली था अयोध्या। और वहां पे अगस्त्य ऋषि आए। अगस्त्य ऋषि ने सारी की सारी जो लीलाएं हुई वानरों की, ये सब, और कैसे असुरों का वध किया, राक्षसों का वध किया, ये सारी लीलाएं सुनाई। और ऐसे करते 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 दो साल बीत गए। दो साल बीतने के बाद प्रभु रामचंद्र को पता चला कि सीता माता के गर्भ में उनके पुत्र हैं। बहुत प्रसन्न थे प्रभु रामचंद्र। परंतु एक बार जब अपने राज्यसभा में बैठे थे और पूछ रहे थे अपने मंत्रियों से कि क्या खबर है इस राज्य में, तो एक मंत्री ने प्रभु रामचंद्र को बताया कि हे प्रभु, पूरा राज्य बहुत ही अच्छे से चल रहा है, कुछ उसमें दिक्कत नहीं है, परंतु मैंने सुना एक धोबी वो बोल रहा था अपनी पत्नी को कि किस प्रकार से राम जो मर्यादा पुरुषोत्तम है, राजा है, उसने सीता को स्वीकार कर लिया जो एक पर पुरुष के घर रह के आई है। तो कल को अगर मेरी पत्नी भी किसी पर पुरुष के घर जाके आएगी तो मेरे को भी उसको स्वीकार करना पड़ेगा। ऐसे करके उसने एक व्यंग्यात्मक ढंग से बोला। जब प्रभु रामचंद्र ने सुना, उन्होंने कहा कि अरे, अगर प्रजा को राजा के ऊपर ही विश्वास ना हो तो प्रजा का कैसे समृद्धिशाली होगी। प्रभु रामचंद्र ने कहा मैं तो विशेषकर ये धर्म के सिद्धांतों की स्थापना करने के लिए आया हूं। भगवत गीता में भगवान बोलते हैं धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे, और ये धर्म की संस्थापना नहीं होगी तो मेरे आने का जो उद्देश्य है वो पूरा नहीं होगा।
और उन्होंने सोचा, अपने मन में विचार किया। विचार करने के बाद लक्ष्मण के पास गए। उसी समय दो साल बीत चुके थे। सीता माता बार बार प्रभु रामचंद्र को बोलती थी कि एक बार और हमको वन में जाना चाहिए, वो जो ऋषि थे ना, उन ऋषियों से मिलना चाहिए, उन्होंने हमारी बहुत मदद करी थी, उनको thank you बोलना चाहिए, उनको कुछ गिफ्ट देना चाहिए, अब तो हम इतने बड़े हो गए हैं तो उनके पास जाना चाहिए। प्रभु रामचंद्र ने लक्ष्मण को बोला कि लक्ष्मण, सीता के जाने की इच्छा है और मैं चाहता हूं कि तुम उनको लेके जाओ। लक्ष्मण ने बोला बिल्कुल। और प्रभु रामचंद्र ने लेकिन लेके जाओ, वापस खाली आता ना, उनको वहीं छोड़ देना। लक्ष्मण बोला हे प्रभु, ये क्या आप बोल रहे हैं, हैं? कैसे सीता को वहां छोड़ के आ सकता हूं, और वो भी तब तब वो गर्भवती हैं। प्रभु रामचंद्र ने कहा देखिए, आप सीता की रक्षा की चिंता मत करिए, सीता जो है सुरक्षित रहेंगी, आप उनको वाल्मीकि जी के आश्रम के पास छोड़ के आइए, जो गंगा के किनारे ब्रह्मावर्त में है, और वहां पे वाल्मीकि जी उनका बहुत अच्छे से देख रेख करेंगे, और उनके देख रेख में जब मेरे पुत्र उत्पन्न होंगे तो वो भी एक बहुत ही ज़्यादा महापुरुष बनेंगे। परंतु अगर आप ऐसा कार्य नहीं करते हैं तो मैं जीवन पर्यंत तक जो मेरा उद्देश्य है धर्म की स्थापना करने के लिए वो नहीं कर पा रहा हूं, उसके विलाप में मैं हमेशा तड़पता रहूंगा। तो लक्ष्मण जी ने सोचा कि अभी क्या कर सकते हैं, प्रभु रामचंद्र का आदेश है। उन्होंने कहा कि ठीक है, आप भी मत तड़पिए, सीता माता को भी वहां छोड़ते हैं, मैं ही ये जो बोझ है वो अपने सिर पे लेता हूँ। और लक्ष्मण जी सीता को लेके गए। तो सीता माता को लेके जा रहे थे तो वहां पे सीता माता बहुत प्रसन्न थी। जैसे ही वाल्मीकि मुनि के आश्रम में पहुंचे, वहां पे लक्ष्मण जी ने उनको नीचे रखा और नीचे उतारा रथ से, और फिर वापस रथ लेके वापस जाने लगे। इतनी देर में सीता माता ने ये क्या? लक्ष्मण जी ने उनको पूरा दृष्टांत बताया किस प्रकार प्रभु रामचंद्र चाहते हैं कि आप यहाँ पे रहिए, क्योंकि वो धोबी और बाकी अनेक लोग भी कुछ हो सकता है डाउट करें। सीता माता ने तब ये सुना तो वैसे तो वो क्रंदन कर रही थी, रो रही थी, क्योंकि प्रभु रामचंद्र के विरह में रह नहीं सकती थी। लेकिन उन्होंने कहा सेवा के रूप में अगर मेरा अयोध्या से दूर रह के प्रभु रामचंद्र का जो पूरा विश्वास है प्रजा का प्रभु रामचंद्र में वो बढ़ रहा है, तो मैं दूर रहने के लिए स्वीकार करती हूँ। और सीता माता अभी खुशी खुशी यहाँ पर आ गई और वाल्मीकि मुनि के आश्रम में रहने लगी। वाल्मीकि मुनि, जैसा कि हम जानते हैं, उन्होंने रामायण की रचना करी है। वाल्मीकि मुनि जब वहाँ पे देखा सीता माता को बहुत प्रसन्न हो गए और उन्हें जाना कि इनके अभी भी कोख में पुत्र हैं। वाल्मीकि मुनि को सब ज्ञात था और उन्होंने सीता को अपने आश्रम में स्वीकार किया।
और वहां पे देखते ही देखते लव और कुश का जन्म हुआ। लव और कुश के जन्म होने के बाद वाल्मीकि जी ने उनको स्वयं शिक्षा दी और सिखाया कैसे रामायण गाई जाती है। लव और कुश एकदम निपुण हो गए रामायण का गुणगान करने में और इतने ज्यादा सुंदर तरीके से गुणगान करते थे। ऐसे करते करते बारह साल बीत गए। बारह साल बीतने के बाद प्रभु रामचंद्र तो विरह में थे सीता माता के, परंतु फिर भी राजकाज संभाल रहे थे। उसके बाद उन्होंने एक, एक बहुत ही विशाल एक यज्ञ का आयोजन किया और बहुत सारे ऋषियों को बुलाया गया। वहीं पर ही वाल्मीकि मुनि को भी बुलाया गया। वाल्मीकि मुनि ने सोचा कि मैं अकेले नहीं जाऊंगा, ये लव और कुश के साथ भी जाऊंगा, और लव और कुश को लेके अयोध्या में गए। वाल्मीकि मुनि ने कहा कि अगर कोई तुमसे पूछे तुम्हारा पिता कौन है तो बताना हम वशिष्ठ के शिष्य हैं, बस इतना बताना। और फिर ऐसे करके वशिष्ठ मुनि आए, उनको बहुत ही राजसी राजकाट के साथ रखा गया और उनके साथ जो आए थे लव कुश उनको भी रखा गया। और वाल्मीकि मुनि ने कहा कि जाओ आप जाके रामायण सुनाओ पूरे अयोध्यावासी को। और फिर हम सुनते हैं किस प्रकार से लव और कुश रामायण प्रारंभ किए। और रामायण प्रारंभ करने के पश्चात प्रभु रामचंद्र को जब पता चला कि दो छोटे बालक एकदम सुंदर दिख रहे हैं और रामायण का सुंदर कथन कर रहे हैं, प्रभु रामचंद्र गए और वो भी देख के मंत्रमुग्ध हो गए कि कैसे उनकी सारी लीलाओं का वर्णन इतने सुंदर तरीके से लव और कुश कर रहे हैं। प्रभु रामचंद्र देख के हैरान हो गए। उन्होंने देखा कि ये तो ऋषि पुत्र नहीं दिख रहे हैं, इनकी जो शरीर की बनावट है एक क्षत्रिय के समान लग रही है। पूछा कि तुम्हारे पिता कौन है? उन्होंने बोला हम वाल्मीकि के शिष्य हैं। प्रभु रामचंद्र ने सोची, बोला अरे ये लेकिन इतना विशेष आकर्षण क्यों है मेरा इनके प्रति। वाल्मीकि मुनि आए, उन्होंने बताया कि किस प्रकार से ये आप ही के पुत्र है लव और कुश। प्रभु रामचंद्र बहुत प्रसन्न हो गए। उनको सीता माता की पुनः एकदम ध्यान आया। उन्होंने कहा सीता को बुलाया जाए। सीता माता आई परंतु दूर खड़ी रही। प्रभु रामचंद्र जी देख रहे, सब देख रहे हैं अयोध्या में। और वहां पे सीता माता ने बोला प्रभु मैं आपसे, मेरा जो प्रेम है आपसे वो हमेशा है और हमेशा रहेगा, परंतु अभी अगर मैं आपके साथ आके रहूंगी तो हो सकता है आपके ऊपर कुछ कलंक लग जाए, और इसलिए ये लव और कुश आपके हुए और मैं यहाँ पे अभी और नहीं रहना चाहूंगी, मैं वापस अपने धाम साकेत धाम जाना चाहूंगी। और ऐसे कहा जब सीता माता ने, धरती माता जहां से धरती से ही सीता आई थी, धरती माता ही अलग हो गई, फट गई और सीता वो धरती में वापस समा गई और चले गई वापस अपने धाम। वहीं पर ही प्रभु रामचंद्र ने सीता के विरह में ग्यारह हजार साल तक राज्य किया। लव कुश को बाद में उन्होंने अलग-अलग देशों का राज्य बनाया और राजा बना के धीरे धीरे लक्ष्मण जी भगवत धाम चले गए और प्रभु रामचंद्र भी अपने वापस धाम लौट गए।
और यही मधुर लीलाओं का श्रवण हम लोग आज तक कर रहे हैं। बच्चा बच्चा पढ़ते आ रहा है प्रभु रामचंद्र की लीलाएं, और उससे भगवान हमको बता रहे हैं कि क्या होता है मर्यादा पुरुषोत्तम होना और कैसे हम अगर राम राज्य लाना चाहते हैं तो रामायण में ये जो किरदार है भरत का, हनुमान का, इन सबको अपने जीवन में हीरो बनाना चाहिए और फिर निश्चित रूप से वो राम राज्य आ सकता है। बहुत बहुत धन्यवाद। बोलो प्रभु रामचंद्र की जय, सीताराम लक्ष्मण हनुमान की जय, अयोध्या धाम की जय। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.